आई तरह आईशन अब हम समझते हैं कि मिनिमा किसे कहते हैं। निमा ठीक है? तो इसके लिए एक एक ले लेते हैं, बिलकु असान वाला एक ले लेते हैं। Suppose that, हमारे पास एक function है, x square plus 5, ये, ये हमारे पास एक function है, ठीक है, अचा, अब फिर से, क्या ये एक real function है, तो answer है yes, ये एक real function है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर हम x की कोई भी real value put कर सकते हैं, means, हम यहाँ पर positive integer, negative integer, zero, rational number, कुछ भी put कर सकते हैं, इसका मतलब x का जो domain है, या function, इस function का domain क्या है, real number, या हम कह सकते हैं, कि अगर हम interval लिखना चाहें, तो interval क्या है, कि हम minus infinity से positive infinity तक कुछ भी put कर सकते हैं, चीक है, तो ये एक कैसा function हुआ, तो ये एक real function हुआ, इतनी बात आती है, समझ में, अगर हम x की कुछ भी value put कर सकते हैं, तो यानि कि वहाँ पर कोई भी real value रखी जा सकती है, और अगर real value रखी जा सकती है, तो ये function क्या कहलाएगा, real function, एक बात, चीक है, इतनी बात आती है आपको समझ में, दूसरा, we know that x square is always greater than or equals to 0, power कैसी है, even है, तो ये number क्या होगा, इसके जो answer आएंगे, x की value put करने पर, वो answer क्या होंगे, 0 से greater होंगे, या 0 के एक एक वल होंगे, x की value 0 put करेंगे, तो answer 0 आएगा, 1 put करेंगे, तो answer 1 आएगा, minus 1 put करेंगे, तब भी answer 1 आएगा, चीक है, तो इसलिए, x square के answer क्या होंगे, always greater than or equals to 0, चीक है, प्लस में मुझे क्या चाहिए, 5, मैंने यहाँ 5 लिख लिया, चीक है, 0 में भी 5 add कर दिया, तो यहांसी क्या आएगा, x square plus 5 greater than or equals to क्या, 5, x square plus 5 को आपने क्या पहा था, अरे यह तो एक function है, जो हम लेकर चले थे, ठीक है, यह क्या है, fx, तो इसका मतलब, अब इसको पढ़ने का तरीका समझीए, fx क्या है, greater है, या equal है, किस से, 5 से, इसको अगर number line पर सोचें हम, कि यह supposed number line है, तो 5 से start होने वाली है बात है, या तो यह 5 के equal होगा, या उससे greater होगा, तो इसका मतलब, यह इधर चल रहा होगा, 6, 7, 8, इस तरह से जा रहा होगा यह, कहां तक, infinity तक चल रहा होगा, तो यह function, fx, greater है, या equal है, या यहां से शुरू होगा, और इधर की तरफ move करता जाएगा, चीक है, इस function की value 5 हो सकती है, या उससे ज़्यादा, अगर 5 और 5 से ज़्यादा है, तो minimum value कितनी है, फिर से, इस function की value 5, या 5 से ज़्यादा है, तो सबसे छोटी value हमें क्या मिलेगी, minimum value क्या मिलेगी, तो answer है, सबसे minimum value क्या हो सकती है, 5, क्योंकि इसके बाद तो सारी value greater आएगी, ठीक है, तो इससे हमें पता चल गया, कि minimum value, minimum value है इसकी 5, ठीक है, इतनी बात आई आपको समझ में, minimum value 5 है, ओके, एट, अब मुझे तीसरी बात बताईए आप, पहली बात, ये एक real function है, ओके, दूसरी बात, ये पता कर लिया कि इसकी सबसे minimum value क्या है, 5, ठीक है, अब तीसरी बात, अब आप मुझे ये बताईए, कि ये कहां पर minimum value को दे रहा है, x की क्या value put करेंगे, कि यहां पर answer क्य 0 put कर दो, तो answer क्या आजाएगा, 5, अगर आपको ऐसे direct नहीं पता चलता है, तो आप क्या क्या करो, बिल्कुँ सिंपल सी चीज़ है क्या क्या क्या, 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 x square plus 5, equals to, जो minimum value चाहिए, वो रख लो यहां पर, ठीक है, 5 से 5, cancel, तो x square equals to, क्या बचा, 0, या x की value क्या आई, 0, ठीक है, तो यह जो minimum value है 5, वो कहां मिल रही है, तो answer है, x equals to 0 पर मिल रही है, ठीक है, तो यहां पर दो चीज़े मैंने आपको बताई हैं, वो यह, कि एक तो minimum value क्या है, 5, कहां पर है, तो answer है 0 पर, ठीक है, so this function has minimum value 5, at x equals to 0, ठीक है, आच्छा, इसको, अब हम graph से क्या से स तो graph से बड़े आसारी समझ जाएंगे, यह, हमने x और y axis बना लिए, ठीक है, x equals to 0 है, तो y की value कितनी है, तो y की value आती है, minimum value 5, ठीक है, तो यह graph इसका ऐसा कुछ आ जाएगा, ठीक है, यह इसकी minimum value x equals to 0 पर function की value क्या आ जाती है, 5, तो यह इसकी minimum value होगी, इधर भी यह function increasing है और इधर भी यह function increasing है, बढ़ता चला जाएगा, ठीक है, दोनों side में क्या होगा, increase होता चला जाएगा, so minimum value क्या मिलेगी हमें, 0 and 5, ठीक है, यह समझ आ रहा है, बिलकुल आसान है, तो अगर यह इतना आसान है, तो इसकी definition भी बिलकुल आसान होती होगी, कैसे होती होगी, जिसमें यह function की value क्या होती है, greater होती है, या equal होती है, at that point, means, इस बात का मतलब यह है, कि यहाँ पर आपने क्या लिखा, fx greater than equals to 5, और इसको हम क्या लिख सकते थे, fx greater than equals to, यह 5 कब आता है answer, यह 5 answer कब आता है, जब x की value क्या होती है, 0, तो इस चीज को ऐसे लिखा या सकता हाला, जब सकते हैं, यह x की value 0 put करने पर answer क्या आता है, 5, तो 5 को हम क्या लिख सकते है, f at 0, चीक है, तो किसी वी function में, किसी वी function, real function में, कोई एक point होता है, c, जो की कहां lie कर रहा होता है, तो answer है, वो उसके interval के बीच में ही कहीं lie कर रहा होता है, c, जिस पर उस function की हमें क्या value मिलती है, minimum value, क्यों, क्योंकि f x क्या होता है, greater या equals to at that point, चीक है, so that point gives us a minimum value, चीक है, तो यह minimum value है, अच्छा, अब यहाँ पर आप मुझसे बात करिए maximum value के बारे में, इस function की maximum value क्या हो सकती है, तो answer है, यहाँ आप value put करते जाओ, negative, positive, कुछ भी put करते जाओ, यह number क्या होत जाएगा, increase होता चला जाएगा, कितना increase होता जाएगा, तो answer है, हमें नहीं पता यह कहां तक increase हो रहा होगा, चीक है, तो इसकी हम minimum value तो decide कर सकते हैं, लेकिन कौन सी value decide नहीं कर सकते, maximum value, तो यहाँ क्या लिखेंगे, no maximum value, तो इसलिए हमने क्या note कर लिया, कि किसी भी function, कोई interval i में, may attain the minimum value at a point, minimum value हो सकती है किसी point पर, but not the maximum value at any point, किसी भी, कोई भी ऐसा point नहीं हो सकता, जहाँ पर एक maximum value मिल जाए, same function के लिए, तो यहाँ किसी भी function में, एक minimum value हो सकती है, लेकिन कोई हो सकता है, कोई ऐसा point ही ना मिले, जहाँ पर maximum value हो, चीक है, तो यह दोनों बात हैं आपने समझी, maximum के लिए भी और minimum के लिए हो, ठीक है, आप कुछ और example देख लेते हैं, ओके, तो अभी तक आपने क्या समझा, आपने समझा, आपने एक example लिया, fx equals to minus x minus 1 whole square plus 10, ठीक है, तो इसमें आपने यह समझा, कि इस question की maximum value आ सकती है, क्या, 10, जाएगी, 10 आ जाएगी, ठीक है, maximum value 10 आएगी, कहां पर आएगी, at x, x की value क्या put करता हैं, यहाँ पर 1, तो यह चीज़ 0 हो जाएगी, तो maximum value 10 मिल जाएगी, at x equals to 1, यह आपने समझा कैसे करते हो, इसके अलावा आपने और क्या समझा, आपने समझा, fx equals to, अगर कहीं लिख हो, suppose that x square plus 5, तो इस function की हमें क्या मिलती है, minimum value, minimum value इस function की आती है, कितनी समझीती आपने, 5 आती है, कब आती है, जब यहाँ पर x की value क्या put करते हैं, 0, 0 put करेंगे, तो यह minimum value हमें 5 दे देता है, ठीक है, क्योंकि x की और कोई value put करने पर, तो यह function increase होता चला जाएगा, at x equals to 0, यहाँ आपने यह समझा था, कि यह maximum value 10 है, लेकिन क्या नहीं है यहाँ पर, no minimum value, यहाँ पर आपने यह देखा था कि कम से कम answer, minimum answer 5 आएगा, और इसके बाद तो वो answer increase होता चला जाएगा, तो minimum value तो 5 है, लेकिन कोई भी maximum value नहीं है, तो यहाँ क्या लिखेंगे, no maximum value, ठीक है इतनी बात भी समझ में आती है, अब इसके आगे, एक third function में आपको यहाँ पर लेकर दिखाता हूँ, ठीक है, third function की बात करता हूँ, third function में यहाँ पर ले लिया, fx equals to, suppose that, हमने ले लिया, sine x, क्या ले लिया, sine x ले लिया, sine x की value आप जानते हो, आपने पढ़ाया technometry में, कि sine x की value less than or equals to one होती है, चीक है, या greater than or equals to किसे minus one होती है, तो sine x की value minus one और one के बीच में lie करती है, तो यहाँ से अगर मैं समझू, graph से अगर मैं समझना चाहूँ, यह मेरा x है, यह x dash है, यह y, यह y dash, और तो आपको पता है कि sine की जो value होती है, उसका graph, कुछ इस तरीके से चलता है, ऐसा, ठीक है, यह से जा रहा होता है, तो यहाँ पर आपने देखा कि यह value इसकी सबसे बड़ी value, यह sine x जो होता है, वो less than होता है, यह equals to one, okay, तो less than one होता है, यानि कि सबसे बड़ा number वहाँ पर क्या आता होगा, one आता होगा, यह आता है, यह one कब आता है, है ना, तो य answer 1 है, 1 कब आता है pi y 2 पर आता है pi y 2 रखने पर answer क्या आता है 90 degree पर sign की value क्या आती है, 1, तो यहाँ पर आपको एक maximum value मिली, कहाँ पर मिली जब आपने x की value क्या रखी, pi y 2 x की value pi y 2 रखी यहाँ पर, तो answer क्या आया, 1 आया तो यहाँ एक maximum value मिल गई, इस function के लिए, चीक है, अच्छा, अब इसके आगे की बात करते हो, minus 1, minus 1 से यह कैसा है, greater, ठीक है, minus 1 से greater, तो minus 1 से greater का मतलब हो गया, कि minimum value कौन होगा, minus 1, minimum value minus 1, यहाँ मिल रही होगी कोई, ठीक है, minus 1, लेकिन यह कप मिल रही होगी, तो answer है, यह हमें 3 pi y 2 पर मिल रही होगी, कितनी minus 1, ठीक है, तो इसका मतलब, इसी function के graph के लिए, हमें एक maximum value मिलती है, maximum value, कितनी, 1, इसी graph के लिए, इसी function के लिए, हमें एक minimum value भी मिल जाती है, minimum value भी मिल गई, कितनी, minus 1, maximum value हमें मिली, कहां पर, at x equals to कितने पर, pi y 2 पर, minimum value हमें मिली, कहां पर, at x equals to minus, x equals to 3 pi y 2 पर, ठीक है, अगर यह function हमने define कर रखा है, किस interval के लिए, तो answer है, 0 से pi के लिए, ठीक है, कहां से कहां तक मनाना है, हमें, 0 से phi, तो interval जरूर हमें define करना है, नहीं तो यह होगा, कि minus 1 तो sign में और भी कहीं होता है, तो हमें फिर से question में हमें क्या given होगा, यह function है, इस interval की बात करनी है, ठीक है, तो इस interval में सबसे maximum value कहां पर मिलेगी, pi by 2 पर, कितनी मिलेगी, 1, ठीक है, इसी interval में minimum value कौन सी मिलेगी, minus 1, कहां पर मिलेगी, 3 pi by 2 पर मिलेगी, ठीक है, इतनी बात आ रहे हैं समझ में, तो अभी तक आपने इसमें देखा था कि हो सकता है केवल maximum value हो, कोई minimum value ना हो, हो सकता है minimum value हो, कोई maximum value ना हो, हब आपने यह समझ लिया, कि हो सकता है एक ही function के लिए maximum value भी हो, और minimum value भी हो, ठीक है, तो आप आपको याद हो जाएगा, कि किसी भी function का, किसी interval i में, may it attain maximum value, and also minimum value, ठीक है, ओके, एक और example में लेता हूँ, fourth example आप देखिए, ठीक है, एक और function ले लेते हैं, fx equals to x cube, यह हमने एक function ले लिया, ठीक है, किस interval की बात करें, तो आप देखिए क्या यह एक real function है, तो answer is yes, it is a real function, यहाँ पर x की value कुछ भी आप put कर सकते हैं, तो इसके domain की अगर हम बात करें, तो domain क्या है, इसका real numbers, ठीक है, real numbers है, means मैं क्या put कर सकता हूँ, minus infinity से positive infinity तक कुछ भी put कर सकता हूँ, तो मेरा function यह है, यह मेरा interval है, ठीक है, अब इसके बाद, यहाँ पर value put करके देखते हैं, तो यहाँ पर value कुछ भी put हो सकती है, और इसका graph जो होगा, वो कुछ ऐसा रहा होगा, like, x की value 0 करने पर 0 आता होगा, तो यह कुछ ऐसा कुछ जाता होगा, यह कुछ ऐसा जाता होगा, ठीक है, इस तरह से यह चलता जाएगा, यह है, ठीक है, increasing है, और इधर decreasing है, यह है, 0, 0, यह x, x dash, y, y dash, ठीक है, इस तरह से चलता होगा यह, ओके, तो आपने क्या देखा, कि x q की जो value है, यहाँ पर, अगर मैं 1 put करता हूँ, यहाँ पर मैं करके दिखा देता हूँ आपको, अगर मैं x की value क्या put करता हूँ, 1, तो इस function की value क्या आएगी, तो answer है, at x equals to 1, at x equals to 1, answer आएगा 1, 1 आएगा, ठीक है, अगर मैं x equals to minus 1 put करता हूँ, तो, तो answer है, answer आएगा, minus 1, ठीक है, इसका मतलब maximum value भी, एक positive value भी आएगी, और minimum value आएगी, similarly, अगर मैं यहाँ 2 put करूँ, x equals to 2 put करूँ, तो 2 put करने पर answer कितना आएगा, 2 का q करोगे, answer आएगा 8, अगर x equals to minus 2 put करूँ, तो minus 2 put कर रहेंगे, यहाँ पर अगर, तो minus 2 का q कितना आएगा, minus 8, तो इसका मतलब जैसा graph, उपर इधर चल रहा है, ऐसा ही graph इधर भी चल रहा होगा, ठीक है, इधर भी increasing, और इधर भी increasing है, लेकिन negative वाली side बहाँ, तो यहाँ से इसकी maximum value कितनी होगी, तो answer नहीं पता चल रहा है, कितनी होगी, क्योंकि यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, कुछ भी put करते जाओ, answer क्या होगा, increase होता चला जाएगा, और negative में अगर put करते जाओ, तो negative की side increase होता चला जाएगा, तो यहाँ पर हम decide नहीं कर सकते, कि यह कितना maximum होगा, या कितना minimum value को gain कर रहा होगा, तो यह एक example है, कि no maximum value, हम नहीं decide कर पाए, कि इसकी maximum value क्या होगी, और हम also नहीं decide कर पाए, कि इसकी minimum value क्या होगी, ठीक है?